थोड़ी देर में सुरूओगा IPL 2022 का मेच नमबर 34 दिल्ली केपिटल्स के कप्तान डिसब पंत और रजस्तान रोयल्स के कप्तान संजू सेमसंग ने गोसित की अपनी खतरनाक प्लेइंग इलेवन दोनों टीमों में किये कई बड़े बदलाओं बदलाओं के बाद बनेगी य में कई बड़े बदला वूए हैं तो दोस्तों इस वीडियो में हम जैनेंगे कि यह सब जैनने के लिए बने रहे है नहीं कर आद साथने कर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं कि वह है तो आई पिल से जू acne है है ये लिट्निंट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें के बेल आइक जरूर देबा ले और साथ ही अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी फेवरेट टीम इस मुकाबले में शांदार प्रफॉमेंस करें तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें हमने इस वीडियो का लाइक टार कर देखने को मिलने वाली है क्योंकि दोनों टीम में जीत के साथ मेदान पर उतरने वाली है जहां पर दिल्ली केपिटल्स की टीम पंजाब किंग्स की टीम को हरा कर मेदान पर उतर रही है तो वही पर राजस्तान रॉयल्स की टीम को हरा कर मेदान पर उतर रही है यानि कि टेबल में भी दोनों टीमों में कापी बड़ी टक्कर में देखने को मिल रही है वहीं दोस्तों हम बात करें आपर दोनों टीमों के हेड़ टूए टांगड़ों की तो IPL के इत्यास में आप तक दोनों टीम में 24 बार एक दूसरे के आमने सामने हो चुए जिसमें से डिली केपिटल्स की टीम ने 12 मुकाबलों में सांधार जीत दर्ज करी है तो ही पर रजस्तान रोयल्स की टीम ने भी 12 मुकाबलों में जीत दर्ज करी है यानि कि अब तक IPL की इतियास में भी दोनों टीम में बिल्कुल बराबरी पर चल रही है तो ये मुकाबला काफी बड़ा टकर का होनने वाला है क्योंकि दोनों टीम में आप तक काफी शांदार फों में उतरी है तो ये मुकाबला मुंबई के पूरे स्टेडियम में खेला जाना था पहले लेकिन अब इस मुकाबले को क्लोरंटाइन खिलाड़ू की वज़े से वान करड़े स्टेडियम में सिफ्ट कर दिया गया है जिसकी वज़े से अब ये मुकाबला मुंबई के वानकर डे स्टेडियम में खिला जाएगा इस मुकाबले की सुरुआत भारते समयनुसार साम को साथ बचकर 30 मिनट पर सुरू होने वाली है साथ इस मुकाबले का लाईव पर साना आप टेलिवीजन में स्टार स्पोर्ड मुबाइल में डिजनी प्लेस होट स्टार पर देख पाएंगे वहीं दोस्तों हम बात करें उन खिलाडियों की जोगी इस मुकाबले में कमाल कर सकते तो राजसान रोयल्स की टीम की तरफ से जोस, बटलर, देवदत, पार्टिकल ने अब तक टीम के लिए कमाल की बल्ले बाजी करके दिखाएंगे तो वही पर टीम के कप्तान संजू सेमसंग भी अब तक अच्छी पोर्म में दिखे हैं वही पर इस टीम की तरफ से करून नायर, सिमरन, हेड मायर, रवी चंदरन, अस्विन और रियान पराग ने भी अब तक टीम के लिए कमाल का प्रपोमेंस किया है रवी चंदरन, अस्विन से यहां पर शांदार ओल्डाउंडर की लाडी की उमीद होगी तो वही पर गेंदबाजी में भी इस टीम की तरफ से ट्रेंट, बॉल, प्रिशित, क्रिशना, ओबेडे, मेस्किगो कभी कापी शांदार पोम में दिखे हैं यहां पर दोनों टेम की टीम की टाफ से ओपनिंग करेंगे एक बार फिर जोस बटलर के साथ देवदत पार टीकल तो इस टीम की तरफ से नंबर तीन पर उतरेंगे टीम के कप्तान संजु सेमसंग वही नंबर 4 पर इस टीम की तरफ से शिम्रण हैड मायर में केलते वे तो वहीं पर नमबर आठ पर में ट्रेंट बोर्ड कहलते हुए दिखेंगे तो नमबर नौ पर प्रेसित कृष्णा उतरने वाले वहीं नमबर दस पर ओबेड मेसी को उतरेंगे वहीं नमबर ग्यारा पर इस टीम की तरफ से युच्वेंदर चैलम में खेलते हुए वहीं नमबर पांच पर सरपराज कान तो नमबर चैपर रोमेन पवल उतरेंगे नमबर साथ पर सारथुल ठाकूर कहलते हुए दिखेंगे तो नमबर आठ पर अकजर पटेल तो कुल दी प्यादोओ वहीं नमबर दस पर मुस्ताफ़िजू सुर रह्मान उतरेंगे तो नम साथ ही साथ वीडियो को लाइक औरर शेर करना ना फूलिए तेंडि निवाद दोस्तों वीडियो के अंता के लिए